स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, औद्योगिक पार्क नीति 2024 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इसका लक्ष्य औद्योगिक पार्कों का स्वर्णिम चतुर्भुज बनाने के लिए 12 एनक्लेव स्थापित करना है। दूसरा कथन है, केंद्र और राज्य सरकारें निजी क्षेत्र के साथ मिलकर प्लग एंड प्ले एकीकृत स्मार्ट औद्योगिक शहर विकसित करेंगी, जिसमें आवासीय एवं वाणिज्यिक क्षेत्र शामिल होंगे। तीसरा कथन है, राज्यों का योगदान इक्विटी के रूप में आएगा और केंद्र भूमि उपलब्ध कराएगा। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं आपको बताना है। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीन या विकल्प डी कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प बी, अर्थात दो कथन सही हैं। कौन कौन से दो कथन हैं तो विश्लेषण पक्ष को देखते हैं। औद्योगिक पार्क नीति 2024 का लक्ष्य औद्योगिक पार्कों का स्वर्णिम चतुर्भुज बनाने के लिए 12 परिक्षेत्र स्थापित करना है, अतः कथन एक सही है। केंद्र और राज्य सरकारें निजी क्षेत्र के साथ मिलकर प्लग एंड प्ले एकीकृत स्मार्ट औद्योगिक शहर विकसित करेंगी, जिसमें आवासीय और वाणिज्यिक क्षेत्र शामिल होंगे, अतः कथन दो भी सही है। राज्यों से योगदान भूमि के रूप में आएगा और केंद्र मामले के आधार पर इक्विटी या ऋण प्रदान करेगा, अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अंतरिक्ष में हवा नहीं है और वहां अत्यधिक तापमान रहता है तथा वायुमंडल या चुंबकीय क्षेत्र के बिना मनुष्य सौर विकिरण से असुरक्षित है। दूसरा कथन है, अंतरिक्ष में लंबे समय तक शून्य गुरुत्वाकर्षण के कारण मांसपेशियां कमजोर हो सकती हैं तथा अन्य स्वास्थ्य समस्याएं भी हो सकती हैं। तीसरा कथन है, अंतरिक्ष उड़ान के लिए त्वरण की आवश्यकता होती है, जिसके परिणाम स्वरूप पिंड पर सामान्य गुरुत्वाकर्षण का 910 गुना अधिक प्रभाव पड़ता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, सभी तीन या कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर है विकल्प सी। विश्लेषण पक्ष को देखते हैं। अंतरिक्ष में हवा नहीं है और वहां अत्यधिक तापमान रहता है तथा वायुमंडल या चुंबकीय क्षेत्र के बिना मनुष्य सौर विकिरण से असुरक्षित है, अतः कथन एक सही है। अंतरिक्ष में लंबे समय तक शून्य गुरुत्वाकर्षण के कारण मांसपेशियां कमजोर हो सकती हैं तथा अन्य स्वास्थ्य समस्याएं भी हो सकती हैं, अतः कथन दो भी सही है। अंतरिक्ष उड़ान के लिए त्वरण की आवश्यकता होती है, जिसके परिणाम स्वरूप पिंड पर सामान्य गुरुत्वाकर्षण का 910 गुना अधिक प्रभाव पड़ता है, अतः कथन तीन भी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, पुरानी पेंशन योजना ओपीएस में निश्चित लाभ का वादा किया गया था, जिसमें कर्मचारियों से कोई योगदान नहीं लिया जाता था। दूसरा कथन है, नई पेंशन योजना एनपीएस में लाभ की गारंटी वाली प्रणाली को बदलकर ऐसी प्रणाली बना दिया गया है जिसमें रिटर्न इस बात पर निर्भर करता है कि निवेश कितना अच्छा प्रदर्शन करता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी न तो एक न ही दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों।
पुरानी पेंशन योजना ओपीएस में निश्चित लाभ का वादा किया गया था, जिसमें कर्मचारियों से कोई योगदान नहीं लिया जाता था। अतः कथन एक सही है। नई पेंशन योजना एनपीएस गारंटी शुदा लाभ वाली प्रणाली से बदलकर ऐसी प्रणाली बन गई है जहां रिटर्न इस बात पर निर्भर करता है कि निवेश कितना अच्छा प्रदर्शन करता है। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण डीपीडीपी अधिनियम 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इसका उद्देश्य नागरिकों के डेटा की सुरक्षा करना है जिसमें सीमा पार साझाकरण भी शामिल है। दूसरा कथन है, यह व्यक्तियों को अपने व्यक्तिगत डेटा को जानने और नियंत्रित करने का अधिकार देता है। तीसरा कथन है, यह व्यक्तिगत डेटा को तब हटाने का आदेश देता है जब उपयोगकर्ता सहमति वापस ले लेता है या जिस उद्देश्य के लिए डेटा एकत्र किया गया था अब वह प्रासंगिक नहीं है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीन या विकल्प डी कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर है विकल्प डी कोई भी नहीं। आइए जानते हैं डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण डीपीडीपी अधिनियम 2023 के बारे में। डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण डीपीडीपी अधिनियम 2023 का उद्देश्य नागरिकों के डेटा की सुरक्षा करना है, जिसमें सीमा पार साझाकरण भी शामिल है। अतः कथन एक सही है। यह व्यक्तियों को अपने व्यक्तिगत डेटा को जानने और नियंत्रित करने का अधिकार देता है। अतः कथन दो सही है। यह व्यक्तिगत डेटा को तब हटाने का आदेश देता है जब उपयोगकर्ता सहमति वापस ले लेता है या जिस उद्देश्य के लिए डेटा एकत्र किया गया था अब वह प्रासंगिक नहीं है। अतः कथन तीन भी सही है। अगला प्रश्न है, गंगा नदी डॉल्फिन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, ये गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना और कर्णफुली सांगू नदी प्रणालियों में पाई जाती हैं। दूसरा कथन, ये केवल ताजे जल में रहती हैं और ध्वनि उत्पन्न करके शिकार करती हैं। तीसरा कथन है, ये भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची एक के तहत संरक्षित हैं। उपर्युक्त में कौन सा या कौन से कथन सही हैं या हैं? विकल्प ए केवल एक और तीन, विकल्प बी केवल एक और दो, विकल्प सी दो और तीन या विकल्प डी एक, दो और तीन। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक और तीन। गंगा नदी डॉल्फिन नेपाल, भारत और बांग्लादेश की गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना और कर्णफुली सांगू नदी प्रणालियों में पाई जाती हैं। अतः कथन एक सही है। गंगा नदी डॉल्फिन केवल ताजे जल में रह सकती है और यह अंधी होती है। ये अल्ट्रासोनिक ध्वनियां उत्सर्जित करके शिकार करती हैं जो मछलियों व अन्य शिकार से टकराती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप वे अपने मस्तिष्क में एक छवि देख पाती हैं। इसलिए कथन दो सही नहीं है। ये भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची एक के तहत संरक्षित हैं। अतः कथन तीन सही है।
अगला प्रश्न है, नमन परियोजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इसके तहत देश में प्रमुख स्थानों पर चौदह कॉमन सर्विस सेंटर स्थापित किए गए हैं। दूसरा कथन, इस परियोजना का लक्ष्य अगले दो से तीन वर्षों में देश भर में लगभग 200 केंद्र स्थापित करना है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। हाल ही में भारतीय सेना ने नमन परियोजना की शुरुआत की है। नमन परियोजना के तहत देश भर में प्रमुख स्थानों पर चौदह कॉमन सर्विस सेंटर स्थापित किए गए हैं। अतः कथन एक सही है। इसमें नई दिल्ली, जालंधर, लेह, देहरादून, लखनऊ, जोधपुर, बेंगलुरु, गोरखपुर, झांसी, सिकंदराबाद, सोगौर, गुंटूर, अहमदाबाद और बेंगलोर शामिल हैं। बता दें कि इस परियोजना को रक्षा पेंशन भोगियों, दिग्गजों और उनके परिवारों को समर्पित सहायता और सेवाएं प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। गौरतलब है कि इस परियोजना का लक्ष्य अगले दो से तीन वर्षों में देश भर में लगभग 200 केंद्र स्थापित करना है। अगला प्रश्न है, BioE3 अर्थव्यवस्था, पर्यावरण और रोजगार के लिए जैव प्रौद्योगिकी नीति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, यह नीति भारत के कुशल कार्यबल के विस्तार की सुविधा प्रदान करेगी और रोजगार सृजन में वृद्धि प्रदान करेगी। दूसरा कथन है, यह नीति सर्कुलर बायो इकोनॉमी को बढ़ावा देकर भारत को त्वरित हरित विकास के मार्ग पर ले जाएगी। तीसरा कथन है, हालांकि यह बायो मैन्युफैक्चरिंग और बायो एआई हब को बंद करके प्रौद्योगिकी विकास एवं व्यावसायीकरण में बाधा उत्पन्न करेगा। उपयुक्त में से कितने कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीन, या विकल्प डी कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। तो आइए जानते हैं BioE3 अर्थव्यवस्था, पर्यावरण और रोजगार के लिए जैव प्रौद्योगिकी नीति के बारे में। यह नीति भारत के कुशल कार्यबल के विस्तार की सुविधा प्रदान करेगी और रोजगार सृजन में वृद्धि प्रदान करेगी। अतः कथन एक सही है। यह नीति सरकार की पहलों जैसे कि नेट जीरो कार्बन अर्थव्यवस्था और पर्यावरण के लिए जीवन शैली को मजबूत करेगी तथा सर्कुलर बायो इकोनॉमी को बढ़ावा देकर भारत को त्वरित हरित विकास के मार्ग पर आगे बढ़ाएगी। अतः कथन दो सही है। इससे बायो मैन्युफैक्चरिंग और बायो एआई हब और बायो फाउंड्री की स्थापना करके प्रौद्योगिकी विकास एवं व्यावसायीकरण में तेजी आएगी। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन NGHM के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, NGHM के तहत लक्ष्य वर्ष 2030 तक देश में हरित हाइड्रोजन की उत्पादन क्षमता पाँच मिलियन टन प्रतिवर्ष हासिल करना है। दूसरा कथन है, NGHM के तहत हरित हाइड्रोजन संक्रमण SIGHT.
कार्यक्रम के लिए रणनीतिक हस्तक्षेप केवल इलेक्ट्रोलाइजर के विनिर्माण हेतु प्रोत्साहन प्रदान करता है। उपयुक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक नहीं दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। भारत ने जनवरी 2023 में राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन NGHM launch किया। नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय MNRE वर्ष 2030 तक देश में हरित हाइड्रोजन की उत्पादन क्षमता 5 मिलियन टन प्रतिवर्ष हासिल करने के लक्ष्य के साथ NGHM को क्रियान्वित कर रहा है। अतः कथन एक सही है। NGHM के तहत भारत में हरित हाइड्रोजन पारिस्थितिक तंत्र विकसित करने के मिशन और कदमों के बारे में जानकारी प्रदान करने के लिए एक समर्पित पोर्टल लॉन्च किया गया। अतः कथन दो सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने समुद्री संसाधनों और जैव विविधता की रक्षा के लिए देश के पहले समुद्री बल के गठन की घोषणा की? विकल्प ए केरल, विकल्प बी तमिलनाडु, विकल्प सी गोवा या विकल्प डी आंध्र प्रदेश। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी तमिलनाडु। तमिलनाडु के मन्नार की खाड़ी और पाक की खाड़ी में समुद्री संसाधनों तथा जैव विविधता की रक्षा के लिए देश के पहले समुद्री बल के गठन की घोषणा की। राज्य ने कहा कि इस बल में मछुआरा समुदाय के 12 समुद्री निरीक्षक शामिल हैं, जो समुद्री वन्यजीवों की तस्करी और अवैध शिकार जैसे अपराधों से निपटेंगे। अतः विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, चलियार नदी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, यह पश्चिमी घाट में इलाम्बालारी पहाड़ियों से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। दूसरा कथन है, चेरुपुझा और करीमपुझा चलियार नदी की सहायक नदियां हैं। उपयुक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक नहीं दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चालियार नदी यह पश्चिमी घाट में इलाम्बालारी पहाड़ियों से निकलती है और अरब सागर में मिलने से पहले मलप्पुरम तथा कोझिकोड जिलों से होकर बहती है। अतः कथन एक सही नहीं है। इसकी महत्वपूर्ण सहायक नदियां चेरुपुझा, इरिंगीपुझा, कुरम्बनपुझा, कान्हिरापुझा, पुन्नपुझा, करीमपुझा, वाडापुरमपुझा और चालियार पुझा हैं। अतः कथन दो सही है। अंत में चलिए नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र को भारत में उद्यमशील क्षेत्र के रूप में मान्यता दी गई है। दूसरा कथन है, वर्तमान में भारत अपने कृषि उत्पादन का लगभग 30 प्रतिशत प्रसंस्करण करता है। नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी न तो एक न ही दो।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।